हमारे ग्रह पे मिलियन आफी स्पेसिज हैं लेकिन लोग कुछ जानवर को बुद्धिमान करते हैं जैसे की डालफीन, कुछ को नटकट जैसे की बंदर और कुछ को वफदात जैसे की कुट्था लेकिन गधा एक ऐसा जानवर है जिसे लोग गाली के तौर पर इस्तमाल करते ह आज मैं आपको ऐसे नाइन फेक्ट बताने जा रहा हूँ इससे आप जान सकेंगी वाकई गधा एक बुद्धिमान जानवर है गधा का साइंट फिक नेम इकवास अफ्रिकस असिनस है या घोडे के परिवार का पालतू सदस्य है गधे को कम से कम पाँच हजार वसोर तक कामकाजी जानवर के रूप में इस्तमाल किया गया है दुनिया में 40 मिलियन से अधिक गधे हैं ज्यादा तर ये अंडवलप कंट्री में पाय जाते हैं गधे को बारिस से सक्त नफरत है क्योंकि उनका स्कीन जो है वाटर प्रूप नहीं है जिसके कारण बारिस ने नुकसान पहुँचा सकता है गधा की हेरिंग पावर बहुती ज़्यादा होती है एक गधा रिगिस्तान इस्तितियों में 60 मिल दूर से दूसरे गधे की आवाज सुनने में सच्चम है या उनके बड़े कानों के कारण संभव है गधे के दूद में सूगर और प्रोटीन ज़्यादा पाया जाता है और फैट बहुती कम पाया जाता है इसी के कारण ये तीबर क्लोसिस जैसे भीमारी का विलाज करने में सच्चम रहा है गधे का दूद किसी भी अन्य प्रजातियों की तुलना में मानों के दूद के समान होता है या आप जानते थे कि गधों की सबसे अच्छी समरिती है मतलब उनकी मेमोरी पावर बाकी जानवर से बहुती ज़्यादा है वे पचीस साल पहले की जगह या अन्य गधे को याद करने में काबिलियत है आपको बता दे कि गधों की तुलना में गधे फिरी थिंकिंग और डिसीजन पावर बहुती ज़्यादा होता है जब बात हो तो यात्रा की तो गधा एक ऐसा जानवर है जो की सभी छेत्रों में यात्रा करने का केपिबिलिटी रखता है यह घोड़े के समान कहीं भी भी रिगिस्तान पहाड कहीं पे भी सच्छम है यह है टीपू गधा जो की हर्याना में राता है इसका कीमत है 10 लाक रुपया इसके मालिक हर दिन लगवग एक हजार रुपय खर्च करता है इसके उपर आपने तो पनीर बहुती खाये होंगे और ज्यादतर पनीर काव या मिलक होते हैं क्या आपने कभी डंकी का पनीर खाया है हाँ आपने सही सुना इसका नाम है प्यूल चीज या प्यूल पनीर और यह एक सरवियाई देशों में बहुती फेमस है यह गधे का 60 परसेंट और पकरे का 40 परसेंट दूद मिलाकर बनता है और इसका कीमत है एक हजार यूरो पर वन केजी मतलब एक किलो ग्राम चीज का दाम है पंचानवे हजार रुपया